जय हिंद, जय भारत। दोस्तों गाइज यहाँ पर आज के इस video में हम बहुत ही आसानी से समझेंगे वृत्त किसे कहते हैं, वृत्त क्या होता है, या केंद्र किसे कहते हैं, केंद्र क्या होता है, त्रिज्या किसे कहते हैं, त्रिज्या क्या होता है, परिधि किसे कहते हैं, व्यास किसे कहते हैं, जीवा किसे कहते हैं। तो आज के इस video में हम यही सब क्लियर करने वाले हैं, तो video को ध्यान से देखिए। गाइज यहाँ पर आप सबको क्लियरली आसानी से दिख रहा होगा वृत्त। video की क्वालिटी को आप बढ़ा लीजिए, आपको क्लियर समझ में आएगा। यहाँ पर आपको दिख रहा है वृत्त, और वृत्त को इंग्लिश में सर्कल कहते हैं, तो आपको घबराना बिल्कुल नहीं है। गाइज यहाँ पर आप देख सकते हैं कि बहुत सारे बहुत सारे बिंदुओं को मिलने पर बना एक गोलाकार आकृति वृत्त कहलाता है। गाइज आपसे अगर पूछ दिया जाता है कि वृत्त किसे कहते हैं, तो आपको बताना है कि बहुत सारे बिंदु जब मिलते हैं आपस में तो एक गोलाकार आकृति बनता है, और वही गोलाकार आकृति हमारा कहलाता है वृत्त। जी हाँ साथियों, आपके सामने ये जो गोलाकार आकृति दिख रहा है ना, यही आकृति हमारा क्या है, वृत्त है। तो क्या आपको वृत्त के बारे में यहाँ तक जानकारी समझ में आई? अगर आ गई हो तो चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं। गाइज इसके बाद यहाँ पर है केंद्र। अब केंद्र किसे कहते हैं, तो गाइज यहाँ पर आप आसानी से देख पा रहे हैं, देखिए कि वृत्त के बीचों बीच वाली बिंदु। जी हाँ साथियों, ये हमारा क्या है, वृत्त है, और वृत्त के बीचों बीच वाली बिंदु, ये जो बिंदु है ना, यही बिंदु हमारा क्या है, केंद्र है। तो क्या आपको केंद्र के बारे में भी समझ में आई कुछ? अगर आ गई हो तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं, ठीक है। अब इसके बाद हमारा आ जाता है त्रिज्या। जी हाँ साथियों, क्या है त्रिज्या? तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, और त्रिज्या का परिभाषा मैंने क्या लिख रखा है कि वृत्त के बिंदु से लेकर वृत्त के बिंदु से लेकर परिधि तक खींची गई रेखा त्रिज्या कहलाती है। यानी ये हमारा क्या है, वृत्त है। जी हाँ साथियों, और ये हमारा बिंदु है। तो वृत्त के बिंदु से लेकर परिधि तक ये वृत्त है, वृत्त है। तो भाई साहब ये जो रेखा आपको दिख रहा है ना, इस रेखा को हम परिधि कहते हैं। ये वाला जो रेखा आपको दिख रहा है, ये वाला, इसको हम परिधि कहते हैं। तो भाई साहब ये जो परिधि है ना, ये वाला जो रेखा है परिधि है, इस रेखा में आप देख पा रहे हैं कि ये बिंदु से लेकर ये रेखा तक ठेका हुआ है। तो ये जो रेखा आपके सामने दिख रहा है ना, ये वाला रेखा, यही रेखा, यही रेखा हमारा क्या है, त्रिज्या है। तो आप इसको आसानी से समझ सकते हैं। तो आप परिभाषा में देखकर समझ सकते हैं कि वृत्त के वृत्त के बिंदु से लेकर परिधि तक खींची गई रेखा त्रिज्या कहलाती है। तो ये बिंदु से लेकर यहाँ परिधि पर, परिधि तक, ठीक है, तो यही रेखा हमारा क्या है, त्रिज्या है। तो आपको क्लियरली आ गया होगा। तो चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं और आगे की चीज़ों को सीखते हैं।
और आगे हमारा आ जाता है परिधि। गाइस परिधि किसको कहते हैं? तो मैंने आसानी से आसानी से क्या लिख रखा है समझिए कि वृत्त को बनाने वाली रेखा को परिधि कहते हैं। मैंने अभी भी आपको बताया है, आपको आ ही गया होगा। तो वृत्त को बनाने वाली रेखा को हम परिधि कहते हैं। तो यहाँ पर ये जो रेखा है ना, यही रेखा भाई साहब क्या है, परिधि है। तो आप ऐसे समझ गए होंगे, ठीक है। तो अब हम चलिए आगे की चीज़ों को समझते हैं। गाइज यहाँ पर हमारा आ जाता है अगला व्यास। अब व्यास क्या है, तो यहाँ पर समझिए, वृत्त के किसी एक बिंदु से, वृत्त हमारा बहुत सारे बिंदु से मिलकर बना हुआ है, तो वृत्त के किसी एक बिंदु से, तो यहाँ पर एक बिंदु ले लिए और यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है कि वृत्त के किसी एक बिंदु से शुरू होकर, एक बिंदु से शुरू होकर केंद्र के छूते हुए, ये हमारा बीच वाला क्या है भाई साहब, तो ये बीच वाला हमारा केंद्र है। तो केंद्र के छूते हुए वृत्त के दूसरी बिंदु तक, यहाँ पर दूसरा बिंदु है, पहला बिंदु ये और दूसरा बिंदु यहाँ पर, तो यहाँ से छूते हुए, केंद्र को छूते हुए ये हमारा क्या है, केंद्र है, ठीक है। और केंद्र को छूते हुए जा रहा है, एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक गया, तो ये जो सीधी रेखा आपको दिख रहा है ना, यही सीधी रेखा को हम क्या बोलेंगे, व्यास। जी हाँ साथियों, आपको याद रखना है, ये जो सीधे सीधी रेखा गया है ना, यही रेखा हमारा क्या है, व्यास है। तो आप क्लियरली समझ गए होंगे, ये सीधी रेखा हमारा क्या है, व्यास। क्यों व्यास है, क्योंकि देखिए एक बिंदु से शुरू हुआ, यहाँ पर केंद्र है और केंद्र के छूते हुए इस तरफ गया दूसरे बिंदु तक। तो भाई साहब ये आसान है, आप समझ सकते हैं, ठीक है। तो व्यास भी आपको क्लियरली आ गया होगा। तो चलिए अब हम आगे चलते हैं, और मैंने बहुत ही आसानी से लिख रखा है यार, आप देखकर भी समझ सकते हैं। आगे हमारा क्या आ जाता है, जीवा। जीवा में हमारा क्या है समझिए, लिखा हुआ है कि वृत्त के एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक जाने वाली सीधी रेखा। साथियों ये हमारा वृत्त है और वृत्त के एक बिंदु, एक बिंदु यहाँ और दूसरा बिंदु यहाँ तक जाने वाली सीधी रेखा, ये जो सीधी रेखा है ना, ये वाला, यही सीधी रेखा ही हमारा क्या है, जीवा है भाई साहब। तो जीवा भी आपको क्लियरली आ गया होगा। तो अब हम, अगर आपको यहाँ तक की जानकारी में अगर कोई भी चीज़ दिक्कत लगा हो तो नीचे ज़रूर लिखिएगा, ठीक है। तो मिलते हैं अगली video में, तब तक बने रहिए और जुड़े रहिए। Bye bye, take care.